कहते हैं ना, जब धरती लगी फटने, प्रसाद लगे बटने। संयुक्त राष्ट्र संघ ने वोट देने का अधिकार छीन लिया है कुछ देशों से। आखिर संयुक्त राष्ट्र संघ ने ऐसा क्यों किया? और जाते जाते Trump ने भारत को जारी किया एक बड़ा अलर्ट। भारत के लिए यह अलर्ट बहुत ही है खास। तो वहीं भारत के मामले में अब France कूदा। France, जापान और भारत मिलकर कुछ ऐसा कर रहे हैं जो जो बाइडेन के लिए एक चेतावनी है। बाइडेन जिसे ये माना जा रहा है कि वह चीन के समर्थक ज्यादा होंगे, उसके लिए France, जापान और भारत का यह कदम बेहद खास है। इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। Trump सरकार अपने आखिरी दिनों में हर पल चीन के खिलाफ ही काम कर रही है। हर वो कोशिश कर रही है जिससे चीन के लिए मुसीबतें बढ़े। जिनपिंग को तो अभी एक एक मिनट काटना मुश्किल हो रहा होगा, क्योंकि जाते जाते अमेरिका की डोनाल्ड Trump सरकार ने अपने शासन के आखिरी दिन में भी चीन को करारा झटका देते हुए उइगर मुस्लिमों के लिए एक बड़ी घोषणा कर दी, तो वहीं भारत को एक अलर्ट भी दे दिया है। वैसे आपको बता दें, अब जब नए राष्ट्रपति जो बाइडेन के सत्ता संभालने में मात्र कुछ ही घंटे बचे हैं, अमेरिका का यह कदम काफी खास माना जा रहा है। पहले तो चीन को झटका दिया, जिसमें निवर्तमान अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने ट्वीट करके कहा कि चीन अपने शिनजियांग प्रांत में नरसंहार और मानवता के खिलाफ एक अपराध कर रहा है। चीन उइगर मुस्लिमों, जातियों और धार्मिक अल्पसंख्यकों के गुटों को निशाना बना रहा है। यह चीनी लोगों और हर जगह सभ्य देशों का अपमान है। उन्होंने ये कहा कि चीन और कम्युनिस्ट पार्टी इसके लिए जिम्मेदार है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार किस तरीके से सुनियोजित तरीके से उइगरों को तबाह कर रही है, यह दुनिया देख रही है। इसके साथ ही अमेरिकी सरकार ने नई प्रतिबंधों की घोषणा कर दी है। वैसे आपको बता दें, माइक पोम्पियो ने जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल इस बार किया है, उस तरह के शब्दों का इस्तेमाल इससे पहले कभी नहीं किया गया था। और अमेरिकी विदेश मंत्री ने यह प्रतिबंध अचानक से नहीं लगाए हैं। इससे पहले भी अमेरिका चीन के खिलाफ कई प्रतिबंध लगा चुका है, लेकिन अब जाते-जाते ताजा प्रतिबंध उसी दिशा में एक कड़ी के रूप में काम करेगा। इसके अलावे Trump सरकार में विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने भारत के लिए एक ट्वीट में कहा कि ब्रिक्स याद है ना, जायर बोल्सनारो जो कि ब्राजील के राष्ट्रपति हैं, और नरेंद्र मोदी को शुक्रिया।
बी और आई दोनों को पता है कि किसी की सी और आर उनके लिए खतरा है। वैसे आपको बता दें, ब्रिक्स ब्राजील, रूस, India, चीन और साउथ अफ्रीका का संगठन है। पोम्पियो ने बी से ब्राजील और आई से India के लिए ये बातें कही हैं। उनके कहने का मतलब है बी से ब्राजील और आई से India को, सी से चीन और आर से रूस के लिए खतरा है। दोनों ही देश ब्राजील और भारत के लिए खतरा है, यही संदेश देना चाह रहे थे माइक पोम्पियो। वैसे आपको बता दें, पूर्वी लद्दाख में सीमा विवाद को लेकर कई महीनों से पहले ही भारत और चीन के बीच में तनाव है। ऐसे में रूसी विदेश मंत्री ने पहले जिस तरह से सख्त टिप्पणी की थी क्वाड पर, उसको देखते हुए माइक पोम्पियो ने यह बयान दिया है। लेकिन अब रूस भारत के साथ अपने रिश्ते को अच्छा कर रहा है। ऐसे में माइक पोम्पियो का अलर्ट सी के लिए तो बिल्कुल सटीक बैठ रहा है, यानी चीन के लिए, लेकिन आर के लिए अभी कहना थोड़ी जल्दबाजी हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ बाइडेन के सत्ता संभालते ही लोगों के दिमाग में यह डर जरूर है कि बाइडेन चीन के प्रति उतना सख्त रवैया नहीं अपनाएंगे। ऐसे में भारत के साथ कौन खड़ा होगा? क्योंकि इस क्षेत्र के लिए अगर कोई सबसे बड़ी समस्या बना हुआ है तो वो चीन बना हुआ है, खास करके हिंद महासागर, जहां से पूरी दुनिया का 50% व्यापार होता है। इंडो पैसिफिक के इस क्षेत्र में चीन अपना कब्जा करना चाहता है, जहां दक्षिण चीन सागर में वह कब्जा तो करना ही चाहता है, इन क्षेत्रों में भी अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। ऐसे में बाइडेन के लचीले रुख को देखते हुए भारत ने चीन को नापने के लिए पहले से ही अपनी तैयारी मजबूत कर ली है और इस बार भारत का साथ देने के लिए France भी उतर आया है। दरअसल France, भारत और जापान, ये तीन देशों ने मिलकर एक तिकड़ी बनाने का योजना बनाई है। दरअसल ये त्रिपक्षीय संधि खास करके इंडो पैसिफिक इलाके के लिए होगी, जहां ये अपने टेक्नोलॉजी, अपने हथियारों और अपने सैन्य कौशल का इस्तेमाल करते हुए इस क्षेत्र में न सिर्फ दादागिरी को रोकेंगे, बल्कि ये भी सुनिश्चित करेंगे कि व्यापार और व्यवसाय सुचारू रूप से चलते रहना चाहिए और इस क्षेत्र में मुक्त व्यापार होना चाहिए, न कि समंदर के पानी में भी किसी का हक होना चाहिए। वैसे इस तिकड़ी में France के शामिल होने का सीधा-सीधा मतलब है यूरोप की एक महाशक्ति का खुल्लम खुल्ला भारत के साथ आना और चीन के खिलाफ आना। इस संधि की घोषणा करते हुए फ्रांसीसी दूत एमुनेल लेनेन ने कहा है कि हम पेरिस, टोक्यो और दिल्ली के बीच एक रणनीतिक त्रिकोण का टुकड़ा बना रहे हैं जो कि नियम पर आधारित होगा। वहीं भारत के विदेश सचिव हर्ष श्रृंगला ने कहा कि भारत, France और जापान सामान्य विचारधारा वाले देश हैं और हम यह कोशिश करेंगे कि इस क्षेत्र में हमेशा शांति बनी रहे और व्यापार के लिए यह क्षेत्र खुला रहे।
तो वहीं दूसरी तरफ आजकल यूएन में बहुत उछल कूद हो रहा है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक बड़ा निर्णय लेते हुए कुछ देशों के साथ एक अचंभित करने वाला कार्य कर दिया है। छह देशों, जिनमें ईरान भी शामिल है, वोट देने का अधिकार छीन लिया है। वैसे तो कुल नौ देश हैं जिनके साथ ऐसा किया गया है। इस वोट नहीं देने के अधिकार की लिस्ट में Iran, Niger, the Central African Republic, Congo, Brazzaville, Sudan और जिम्बाब्वे है। ये वो छह देश हैं जिन्होंने अपना दो साल का फीस चुकाया नहीं है। तो वहीं कोमोरोस, साओ टोम, सोमालिया, ये वो तीन देश हैं जिन्होंने आधा ही भुगतान किया है। अब संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा लिखी गई ये चिट्ठी महासचिव एंटोनियो गुतेरेस ने साधारण सभा के अध्यक्ष वोल्कन बोज़किर को खत लिखकर ये अवगत कराया है कि यूएन चार्टर के अनुसार कोई देश लगातार दो साल तक अगर संयुक्त राष्ट्र की बकाया फीस का भुगतान नहीं करता है तो उसको वोटिंग के अधिकार से वंचित किया जाता है। ईरान पर एक करोड़ बीस लाख डॉलर का फीस बकाया है। वैसे तो ईरान इसके लिए जिम्मेदार मानता है अमेरिका को कि अमेरिका की पाबंदियों के कारण ईरान ने फीस नहीं चुकाया है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र संघ ने इन नौ देशों को फिलहाल वोट देने के अधिकार से वंचित कर रखा है। वैसे तो संयुक्त राष्ट्र संघ में पैसा लगाना ही बेकार है। होना तो ये चाहिए कि सारे सदस्य देशों को बाहर आ जाना चाहिए और इसे तोड़कर फिर से बनाना चाहिए। कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ ने महामारी के वक्त अपनी भूमिका निभाई और कौन सा भूमिका अब निभा रहा है जब चीन अपनी कर्ज नीति पूरी दुनिया में फैला रहा है और अपनी विस्तारवादी नीति को बढ़ा रहा है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या संयुक्त राष्ट्र संघ को तोड़कर बनाने से अच्छा ये नहीं है कि कोई नया संगठन बनाया जाए जो इस तरह से काम करे? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।